एक बार बनाइए और महीनों तक खाइए। राधे राधे फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Cook with Renu में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ ऐसा नाश्ता जिसे आप बना के स्टोर कर सकते हैं और महीनों तक इसे खा सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। बिना फ्रिज के आप इसे स्टोर कर लेंगे और आप चाय के साथ में खाइए या फिर ऐसे खाइए, आप किसी भी तरीके से इस नाश्ते को खा सकते हैं। जब भी आपका कुछ चटपटा सा खाने का मन हो, आप इसे बना के खा सकते हैं और स्टोर भी कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, बिना देर की recipe शुरू करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा तो आने वाली सभी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप, आप हमारी वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। अगर आज की recipe थोड़ी सी भी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो ये नाश्ता बनाने के लिए हमें बहुत ही कम चीज़ों की ज़रूरत है फ्रेंड्स, बहुत कम चीज़ों में बन जाता है। तो यहाँ पे ना आ, मैंने आधी कटोरी मूंगफली दाना लिया है और ये सिर्फ आधी कटोरी है, वज़न में देखें तो ये पचास ग्राम होगा। चलिए गैस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले ली है और यहाँ पे मैंने डेढ़ से दो चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मूंगफली जो हमने ली हुई है और इनको भून लेंगे। इन्हें ना मीडियम आंच पे ही भूनना है ताकि ये अंदर तक बहुत अच्छे से पक जाए और इन्हें चलाते हुए भून लेना है। अगर नहीं चलाएंगे तो ये नीचे से जलने लग जाएंगी, तो इसलिए इन्हें चलाते हुए तीन से चार मिनट भून लीजिए। बहुत ही अच्छे से एक मतलब क्रिस्पी हो जाएंगी और बहुत ही क्रंची हो जाएंगी, तो इसलिए इन्हें भून के हम निकाल लेते हैं। तो ये हमारे दाने तीन से चार मिनट में अच्छे से भून गए हैं और इन्हें अब हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। तो जो इसमें तेल बच गया है इसी में हम अपना मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा छोटा चम्मच जीरा डाल दिया है और यहाँ पे मैंने करी पत्ता डाल दिया है। करीब करी पत्ते मैंने डाले, पंद्रह से बीस पत्तियाँ हैं, छोटे साइज़ की हैं, डाल दिया है और इन्हें हल्का सा भून लिया है। अब इसमें नमक, कश्मीरी लाल मिर्च और चाट मसाला डाल दिया है। इन सब मसाले डालने के बाद हमने यहाँ पे एक बड़ा बोल भर के मुरमुरा डाल दिया है। मुरमुरा लैया जो भी आप कहते हैं अपन वो कहिए। तो यहाँ पे मैंने लैया डाल दी है और इसको भी ना हम तीन दो से तीन मिनट भून लेंगे ताकि ये बहुत ही अच्छे से मतलब क्रिस्पी हो जाए। वैसे तो लैया क्रिस्पी रहती ही है, लेकिन और ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगी। आप दो से तीन मिनट इन्हें भून लेंगे तो, और ये लंबे समय तक ख़राब नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आज की recipe पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो मुरमुरा को हमने अच्छे से भून लिया है और इसमें जो मूंगफली हमने भून के रखी थी वो डाल दी है और यहाँ पे मैंने पापड़ी वाली नमकीन डाल दी है, वो भी आधी कटोरी है। आधी कटोरी मूंगफली दाना थी, आधी कटोरी नमकीन थी और एक बड़ा बोल भर के मैंने लैया डाली थी। तो इन सब चीज़ों से हमारी ये बढ़िया से स्पाइसी नमकीन बनके तैयार हो गई है। तो यहाँ पे देखिए ये नमकीन और मूंगफली दाना ऐड करने के बाद हल्का सा हमने भून लिया है करीब कुछ सेकंड के लिए। और यहाँ पे मैंने इस तरीके से डिब्बे में रखा है, ये एयर टाइट कंटेनर है। इसमें जो है हमारी लैया में नमी नहीं आएगी और इसमें क्रंचीपन हमेशा बना। यहाँ पे देखिए मैंने हाथ में इसको लेके कुछ इस तरीके से किया है तो एकदम ये मतलब बहुत ही ज़्यादा क्रंची है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर से इस recipe को ट्राई करिएगा। Radhe Radhe, bye bye, thanks for watching.